पंडाल में अफरा तफरी मज़ गए लोग कुछ समझ पाते तब तक आग ने पूरे पंडाल को अपनी चपेट में ले लिया आग इतनी तेजी से फैली कि किसी को समखलने का मौका भी नहीं मिला और पल भर में पूरा पंडाल जल कर खाक हो गया इस हाथसे में बड़ी संसा में लोग जुलस गए हाथसे की खबर मिलते ही प्रिशासन की टीम मौके पर पहुची घायलों को इलाज के लिए वारार्सी रेफर किया गया घायलों में कई लोगों की हालत नाजुद बड़ी हुई है पर प्रिशासन पूरे मामले की चार्ज में जुट गया है लेकिन जिस तरह पंडाल में आग भड़की उसको देखकर ऐसा लगता है कि सुरक्षा नेमों के अंदे की जरूर हुई होगी और जिस जगा ये हाथसा हुआ उसी जगा पर मौचमूत है मेरे सहियोगी रोहित उनका रोग कर लेते है रोहित जो घायल हुए है वो बता रहें कि जो गुफा नुमा दिवार महाँ पर बनाई गई थी उसमें भी करण था ऐसे में ये हाथसा और बड़ा हो गया लोगों को बाहर निकलने की ना जगह मिली ना समय मिल पाया और आप देखिए कि इसमें जरास अभी इस प्लास्टिक लगे हुए है और जब आग लगी है तो आग विदिन सेकेंड इतनी तेजी से बढ़ी है कि किसी को कुछ प्लास्टिक लगे हुए है इसके अंदर भी प्लास्टिक लगे हुए थे चारो तरब प्लास्टिक थी और जब आग लगी है तो किसी को भागने का मौका नहीं मिला जो भागने का मौका मिला उस रास्ते को गुफा नुमा बनाया गया था वहां पर यह आग का गोला बना हुआ था आप देखे कितना लंबा है यह इतना लंबा है और जब यह बना गया जब गुफा बनाया गया था यह बहुत ही यहां पर लोगों ने भाग के अपनी जान बचाई और तब तक मौके पर दमकल के कर्मी पहुचे हैं उन्होंने ताबर तोड़ पानियों से आग को बुझाया कावू पाया काफी मसक्कत के बाद काव पाया लेकिन तब तक चौसट से अधिक लोग गंभी रूप से घाय लो चुके थे जिसमें दो लोगों की मौत हो चुकी थी आप देख रहे हैंगे कि यह देखिए सब कुछ जल के राक हो चुका है यहां पर अब यह देखिए माता की जो मूर्ती है यह थावत है बाकी सारी चीज़े जल के राक हो कुतवाली है कुतवाली के ठीक बगल में फायर बिगेट के लिए की शेसन है वहां से उसको यहां आने में जो पांच मिट का रास्ता था वो बारा मिट रोने तैय किया सोचिए कि कि कितनी बड़ी लापरवाई थी बिल्कुल रोही तो यहां पर यह साफ नजर आ रहा है कि आयोजिन बड़े स्तर पर किया गया था लेकिन लापरवाही दिखाए गए क्योंकि जो एक रास्ता बनाया गया था गुफा नुमा उसे आकरशक दिखाने के लिए उसी रास्ते के संक्रे होने की वज़ा से और उसी रास्ते के एकलोता वहां बाहर निकलने के लिए अंदर दादा यहां पर जुल से हैं जो भी लोग इस हाथ से में गंभी रूप से घायल हुए हैं फॉरंसिक टीम मौके पर पहुंची है यहां पर एविडेंस कलेक्ट किये गए सुबू जुटाए गए कि आखरकार इस यह आख कैसे लगी शुरुआती दौर में माना जा रहा है कि आख जो है वो शॉर्ट सर्कीट की वज़ा से लगी लोगों ने बताया भी है कि वहां पर जो गुफा नुमत धिवार बनाई गए थी उस धिवार पर भी करन था तो दो लोगों की मौद फिलाल ये बताई गई है परशासमिंट की ओर से मरने वालों का आखरा दो बताया गया है चौसर्ट लोग जखनी हुए है यूपी में पिछले दो दिनों में दो दर्दनाख हास से हुए शनिवार को कानपुण में शद्धालों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली तालाब में घुरी जिसमें 26 लोगों की जार चलेगी जबके इसकी ठीक अगले दिम्याने कल भदोई में दुर्गा पंडाल में आजमें एर खासे में 64 लोग चलेज के और दो लोगों की मौत होगे मस्तिभारत में खबर लगातार जारी हैं आगे आपको दिखाएंगे मुलायम सिंग के लिए दुआ करें नौदेवियां बदल देंगे आपके दुनिया टीवी न्यूस का सबसे बड़ा आस्ट्रो शो ज़रूर देखिए अपसे थोड़ी देबाद सुभा साथ बजे सिर्फ एवीपी न्यूस पर आच्वा नवरात्रा फिर कन्या पूचन का नहीं होता कन्या पूचन अश्टमी तिथी को करना चाहिए या नवमी तिथी को कैसे करें बहुत सरल विदी कन्या पूचन की माहगौरी की जो उपासना है वो सिद्धी दातरी की तरफ ले जाती है ये दिन आपके जीवन में बैलन्स लेक्याता है यानि संतुरन बनाता है माहा अश्टमी के दिन में माता माहा गौरी जहां पे वास करती है वो है दिवे चक्र मा के किस प्रिय रंग से आप करें उपाए कोई ऐसी सबस्त्रा है जिसका कारण या हल आपको समझ नहीं आ रहा है तीवी जगत का सबसे बड़ा एस्ट्रो शो नौदेविया सिर्फ एबी पी नियूज पर सुबह सात बजे और दोपहर को डेड़ बजे एबी पी नियूज आप को रखे आगे सत्रह सालों से लगातार देश के बड़े बड़े क्रिमिनल्स को हमने किया है बेनकाब अब ही आज दुनिया ने माना है इसका लोहा वल बुक अफ रिकॉर्ड्स में दर्ज हुआ संसनी का नाम इस सफर और इस मुकाम के लिए आप सभी का शुक्रिया एबी पी नियूज आपको रखे आगे मैं आदर्श जाँ सुबा सुबा तेज रफ्तार विस्तार से आपको दिखाऊंगा सभी ताजा ख़बर मैं जिया शर्मा आप तक लेकर आऊंगी बीते दिन की वो बड़ी ख़बरे जिनका आपके आज पर हुगास है मैं आपर ना आप तक पहुँचाऊंगी वो सारी ख़बरे जो दिन भर रखेंगी आपको सब से आगे करिये दिन की परफेक्ट शुरुआत नमस्ते भारत के साथ रोज सुबा छेजन और सिर्फ एबी पी नियूज पर क्या मजबूरी है मेरी बताईए मैं अभी आपको बताती हूँ मैं अभी आपको बताती हूँ लेते हुए टक टकी मार के डिबेट शू को पॉज रिपीट करकर के देख रहे हैं जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव अपने स्मार्ट टीवी पर हर खबर के होते हैं कई पहरे सच क्या है सही क्या है निश्पक्ष क्या है और क्या है परदे के पीछे देखिए मेरे साथ हर खबर का संपूर्ण विशलेशन क्या है निवेश गुरू निलेश शा का फंडा निवेश के फेसले लेने में एक लालच और भाई दोनों से एकवी डिस्टन्स रहना चाहिए पंजाब और पंजाबियत की परचाई अब पंजाब के सबसे बड़े डिटीएज प्लेटपॉर्म एरटेल और टाटा प्लेपर उफलब जाए आप एबीपी साँजा देखने के लिए अपने केबल ओपरेटर से अभी संपर्क करें समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादफ की तब्यद बिकर गई है मिदान्दा के ICU में उन्हें एड्मिट किया गया है प्रधार मंत्री मोदी ने अकलेश यादफ को फोन कर मुलायम सिंह यादफ के स्वास की जानकारी ली है अक्सिजन लेवल कम होने के बाद मुलायम सिंह यादफ को मिदान्दा स्पताल के प्राइवट बॉर्ड में ICU में शिफ्ट किया गया जहां उनके स्वास्ते पर लगातार निगरानी रखी जा रही है प्यम नरेंद्र मोदी ने अकलेश यादफ से बात करके मुलायम सिंह यादफ के स्वास्ते के बारे में जानकारी ली सूत्रों के मुताबिक प्यम मोदी ने कहा हर संभव मदद के लिए मौजूद है कल अचानक सांस लेने में दिक्कत होने लगी नेता जी को तुरंद गुरुग्राम के मेदानता अस्पताल ले जाया गया मेदानता पहुचने के बाद पहले प्राइविट बॉर्ड में रखा गया था लेकिन ऑक्सिजन लेवल कम होने के वज़े से आईसी यू में शिप्ट किया गया मिली जानकारी के मताबिक मुलाइम से यादों को किड्नी इंफेक्शन, यूरिन इंफेक्शन, सांस लेने में दिक्कर, कम ऑक्सिजन लेवल, लो बलड प्रेशर के शिकायत है तीन महिने के अंदर मुलाइम दूसरी बार अस्पताल में भरती हुए हैं इससे पहले जून के महीने में मेदानता में भरती हुए थे स्वास्त बिगरने की सूचना मिलते ही अस्पताल में नेताओं के भीर जुटने लगे लिहाज़ा समाजवादी पार्टी की ओर से ट्वीट कर कहा गया कि आदरनी नेता जी आईस्वी में भरती हैं उनकी हालत स्थिर है आप सभी से विनमर निवेदर है कि कृप्या अस्पताल ना आए नौदेवियां बदल देंगे आपकी दुनिया टीवी निउस का सबसे बड़ा अस्टर शो जरूर देखे आपसे थोड़ी देर बाद सुभाद साथ बजे सिर्फ अभी पिन्यूस पर आट्वा नवरातरा, पिर्फ कन्या पूँऑं का नहीं होता कन्या पूचन अश्टमी टिथी को करना चाहिए या नव्मी टिथी को कैसे करे बहुत सरल वीदी कन्या पूजन की माहा गोरी की जो उपासना है न वो सिद्धी दातरी की तरफ ले जाती है ये दिन आपके जीवन में बैलन्स लेक्याता है, यानि संतुरन बनाता है महा अश्टुमी के दिन में माता महा गौरी जहां पे वास करती हैं, वो है दिवे चक्र मा के किस प्रियरंग से आप करे उपाए कोई ऐसी सबस्टा है जिसका कारण या हल आपको समझ नहीं आ रहा है तीवी जगत का सबसे बड़ा एस्टो शो नौदेवियां सिर्ख ABP News पर सुबह साथ बजे और दुपहर को डेड़ बजे झाल झाल ABP News आप को रखे आगे क्या कभी अपने ध्यान से सोचा है कि जो पैन है यानि कि पर्मेनेंट अकाउट नमबर इसके 10 डिजिट का जो कॉम्बिनेशन है वो कैसे बनता है क्या ये रांडम डिजिट है या फिर अल्फबेट और नमबर का मिलकर एक प्लांड स्ट्रक्चर है वेल इस अस्मार्ट अल्फा नूमरिक कॉम्बिनेशन जैसे पहले कि जो फर्स फ्री लेटर है वो तो ए से लेकर ट्रिपल जेट तक का एक कॉम्बिनेशन होता है फोर्थ लेटर है नेजर अपकाउंट के बेसिज पर यानि कि अगर आप एक इंडिविज्वल है या फिर आप एक प्रोप्राइटर है तो आपका फोर्थ लेटर भी होगा उसके बाद है आपका 5th number जो है आपके surname का first letter जैसे मेरे case में वो है J digit 6 to 9 होता है 4 bar 0 से लेके 4 bar 9 तक था एक unique combination और जो कि last यानि कि 10th digit है वो एक alphabetic check digit होता है जो बस ये ensure करता है कि क्या pant भीच से बना या नहीं तो पसंद आई आपको ये information मैं फॉचुन 500 में इन्वेस्ट नहीं फॉचुन 500 कंपरी बनाना चाहता हूं मैं अपने गाउं की पहली महिला सरपंच बनना चाहते हूं मैं ABP News देखती हूं मैं office politics से जादा quarterly profits में इंट्रेस्ट रखता हूं मैं ABP News देखता हूं ABP News के 280 मिल इंदर्शक आगे बढ़ना चाहते हैं क्या आप नहीं चाहेंगे उनके साथ बढ़ना ABP News आपको रखे आगे 17 सालों से लगातार देश के बड़े-बड़े क्रिमिनल्स को हमने किया है बेनकाब तब ही आज दुनिया ने माना है इसका लोहा Wall Book of Records में दर्ज हुआ संसनी का नाम इस सफर और इस मुकाम के लिए आप सभी का शुक्रिया ABP News आपको रखे आगे योपी के बदोई में दर्दनाक हाथ साथ दुरगा पूजा पंडाल में आग लगने से 64 लोग जुल से दो लोगों की जान गई गायलों को वारांसी और प्रियाग्राज शिफ्ट किया गया मुलाइम सिंग यादद के लिए दुआओ का दौर गुरुगराम की मैदान सा हॉस्पिटल में भरती है स्पी सनरक्षक, पुधार मंत्री मोधी और मुक्य मंत्री योगी ने अखिलेश को फोन कर जाना हाथ आज से तीन दिन के जमो कश्मीर दौरे पर जाएंगे ग्रियमंत्री अमिच शाब, बकरवाल समुदाय के लोगों से करेंगे मुलाकात, विकास कारे के कई योजनाओं की रखेंगे आदार चला गुजरात में फिर वापस्ती कर सकती है बीजेपी, एबिपी न्यूज और सी वोटर के ओपीनियन पोल में, पुराने रेकॉर्ड तोड़ती दिखी बीजेपी, हिमाचल में आकरा आप बहुमत के पाथ गौाटी T20 में भारत की शांदार जीत, दक्षन अफरीका को सोलर रन से हराया, घरेलू मैदान पर दक्षन अफरीका के खिलास पहली बाद T20 सीरीज पर कबजा नवरात्र के आठवे दिन आजोगी महा गौरी की उपास्तना, ABP News पर अपसे थोड़ी देर बाद, सुभ़ साथ बज़े जरूर देखिए, TV का सबसे बड़ा एस्टो शोर नवरात्र में आपके सवाल, कौनसी साधना से तुरंद कमान देशबर में आज मनाई जा रही है दुर्गा अश्टमी, अवरात्र के अश्टमी पर दुर्गा के आठवे रूप महा गौरी की होती है पूचा आज से तिन दिवस्ती जमो कश्मीर दौरे पर रहेंगे ग्रिमंत्रिया मिच्छा, कई विकास कारियों के नीव रखेंगे, रज़ोरी, श्रेनगर और बारा मुला का भी दौरा करेंगे कॉंग्रेस सद्धिक सोन्या गांधी आज करनाटा के मैसूर जाएंगी, मैसूर के चामुंदेश्वरी देवी मंदर जाकर लेंगी, देवी मा का आश्रवाद दोपहर साड़े बारा बजित जाएंगी मंदर चेक्टूबर को कॉंग्रेस की भारज जोडो यात्रा में शामिल होंगी, कॉंग्रेस सद्धिक सोन्या गांधी करनाटा के मंदिया में यात्रा में होंगी शामिल उपराश्पती जगदीब धंकर निराजसभा सांसदों के लिए डिनर पाटी रखी, केंडर बंतरी प्यूश गोईल और प्रलाज जोशी समेथ कई सांसद होंगे शामिल एविपी नियूज और सी वोटर के सर्वे में बुजरात में फिर बीजेपी सरकार की वापसी संभव बीजेपी को 135-144, कॉंग्रेस को 46-44 और आपको 2 सीट मिलने कारूबाद इमाचल प्रदेश में भी बीजेपी सरकार की हो सकती है वापसी सर्वे के मताविक बीजेपी को 37-45 सीटे, कॉंग्रेस को 21-39 सीटे, आमाधी पार्टी को एक सीट मिलने कारूबाद वियार के क्रिश्य मंत्री सुधाकर सिंग का स्तीफा, नितीश के बजाए तेजस्वी को भेजा स्तीफा, आरजेरी ने कहा किसानों के हित्में पच्छोडा, बीजेपी बोडी दो महिने में दो विकेट किरे, जो नितीश की नहीं मानेगा, उससे जाना पड़ेगा सुधाकर सिंग के स्तीफे पर, बीजेपी का नितीश सरकार पर हमला कहा, धीरे-धीरे पूरे क्याबिनिट को स्तीफा देना पड़ेगा महराश्ट की सीम एकराच शुन्दे को मिली जान से माने की धंकी, खोफिया विभाग को मिली जानकारी के मताबिक, आत्मगाती विस्पोट के जरीए, हत्या की रची जा रही है साजिश धंकी की बास, सीम एकराच शुन्दे की बढ़ाई गई सुरक्षा, डेपटी सीम दिवेंदर पड़नवी संधंकी की चांच के लिए हाई-लेवल कमिटी बनाने की निर्देक्ष्टी पंजाब विधान सभा में आज विश्वास प्रस्ताव पर होगी वोटिंग, सीम भगवन्तवान ने विश्वास मत का प्रस्ताव पेश किया था लकेमपुरकांट की पहरी बरसी आज कारिक्रम में किसान नेता राकेश टिकेट समेथ बड़ी संख्या में किसान चामिल होंगे हिंसा में मारे के किसानों को शुनांजेली दी जाएगी, आशीश मिश्रा पर है आठ किसानों को कुचल कर मारने कारो बीजेपी सांसत बरुन गांधी ने एक बात फिर अपनी ही सरकार के खिलाफ बोला हमला, बरेली की सभा में कहा, बेरोस्गारी, किसानों का घंणा बकाया, और भ्रश्टा चार है असल मुद्दा, हिंदू मुसल्मान कोई मुद्दा नहीं मुलायम सिंग यादव की बिगड़ी तबियत गुरुग्राम में, मिदानता अस्पताल के आई-स्यू में शिफ्ट किये गए अखिलेश यादव समेट परिवार के कई लोग पहुंचे अस्पताल प्येम मोदे ने अखिलेश यादव को फोन किया और मुलायम सिंग का हाल जाना, रक्षामंतरी राजनात सिंग ने भी अखिलेश से जाना, पिता कहा समाजवादी पार्टी ने ट्वीट कर कहा, मुलायम सिंग के हालत स्थिर वो आई-स्यू में भर्ती है, सभी से ने विदन है कि हैस्पताल ना आए, उनके स्वास्त की जानकारी समय समय पर देते रहेंगे यूपी के भदोई बेदुरगा पूज़ा पंडाल भी लगी भीशन आग, आग में जोसे 64 से ज्यादा लोग, एक महिल और एक बच्चे की मौत, 42 लोगों को वारा नसी और प्रियागराज रफर किया गया आग लगने से पूज़ा पंडाल धोदू कर जलने लगा, आग लगते ही भीड में मच गई अफरा तफ्री, प्रिश्चासन ने समय रहते लोगों को अस्पतार में भंती करवाया, खाबर के मताविक बढ़ सकता है मन्नेवारों का आग बादूई में पूज़ा पंडाल मे दिस्तर पर राहत और बचावकारे के निर्देश घालों के जल स्वस्त होने की कामदा थे एंपी के आगध मालवा में दलितो और दबंगो के बीच गर्बा के दोरान हुई मार फीट, दबंगो का आरोप, कुछ लोगों ने गर्बा कारेकर में पूर गानों पर डांस करने के लिए बाहर से गुराई डांसर जबो कश्वीर के पुलवावा में सी आर पी अफ और पुलिस के संहुत गश्ती दल पर आतंकी हमला, एक पुलिस कर्मी शहीद, एक जबान जख्मी, पूरे इलाके को सरक्षा बलूने घेरा और अब देखें नवरातर पर हमारी खास पेशकर्श नौदी दिया ओम एम रिम क्लिम महागौरिये नमा, टीवी के सबसे बड़े एस्ट्रो शो नौदेविया में आप सभी का स्वागत है नवरातरी की इस यात्रा में आज हम अश्टमी तिथी में पहुँच चुके हैं महा अश्टमी भी इसे कहा जाता है और माता महागौरी का पर्व है यह नमस्कार मैं हूँ नंदीता पांडे और मैं बताने जा रही हूँ आपको ऐसी साधना जिसके द्वारा आप लौकिक एवं परालौकिक शक्तियां दोनों ही प्राप्त कर सकते हैं नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर वायरा की भक्तों को दर्शन दे गई रे एक छोटी सी कन्या